हम नमस्ते दोस्तों सभी साती एक बार जुड़ जाएं इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है और दुख़द ख़बर भी है अलांकि इस ख़बर को लेकर जो है वो अधिक जानकारी हमारे पास अब तक नहीं पहुची है लेकिन अब तक तो जानकारी पहुची है और वो अपने आप में एक दुख़द और बड़ी ख़बर है कि एक गौसाला के अंदर जो पिछले चार-पांच सालों से लगातार मेनत कर रहे थे गौवन्स को बचाने के लिए लगातार अलगलग परकार के कोशिश कर रहे थे और नतिजन करीब 2000 जो गौवन्स है उस गौसाला में उस गौवन्स की सेवा की जा रही है और ऐसे सादू करीब दिन की उम्र जो है 60-70 साल है सादू ने उसी गौसाला में गौवन्स के सामने फांसी का फंदा लगाकर आत्म हत्या कर ली है आपने आप में बहुती दुखद खबर है और बड़ी खबर है क्या पूरी अपडेट है मैं आप लोगों को दूँगा पूरी जानकारी दूँगा लेकिन जब से ये बात सामने एक सादू के सुसाइड करने की और वो भी गौसाला के अंदर जहां पर करीब 2000 जो गाये हैं जो गौसाला के अंदर थी और गौसाला परिसर के अंदर ही सुबह जब लोग उठे तो उनका जो सव है वो लटका मिला फासी का फंदा लगा कर आत्म हत्या कर दी हैं क्या पूरी जानकारी है मैं आप लोगों को दूँगा लेकिन उससे पहल करें अपने आप में सभी को जानकारी काफी लोग जो हैं फोन मैसेज कर रहें थे कि वाकी में क्या गटना है क्योंकि काफी सोचल मेडिया पर अब देखिए उस गटना की जानकारी लोगों को अभी एक गंटा भी नहीं हुआ है कि लोगों को जानकारी मिले उसके बाद से सोचल मेडिया पर इस्टेटस लग रहे हैं और लगातार फोन आ रहे हैं कि क्या गटना है तो मैं आप लोगों पूरी जानकारी दूँगा ये जो एक सादू संत जो है जिनका नाम दयाल पूरी है बाडमिर के ग्रामिंट थाना चेतर के दानता में एक गवसाला है पाबू जी राठोड गवसाला मोहन गवसाला से धोड़ी दूरी पर ये गवसाला है पाबू जी राठोड गवसाला पाबू जी राठोड गवसाला में पिछले कुछ वर्सों से लगातार बहतरीन मैनत कर रहे थे और आसपास की लोग और वहां रहने वाले लोगों का यसा कहना है कि करीब 2000 ऐसी जो समयों को वहां पर रख रहे हैं उनकी शिवाय कर रहे हैं और उन्होंने सुसाइड कर लिया है और जैसे यह सूचना मिली है तो वहां पर बहुत ही भारी शंख्या में आपर लोग उपस्तित हुए हैं गाउं के लोग वहां पर पहुंचे हैं अपने आप में ये दुखद खबर हैं और बड़ी खबर भी हैं कि आखिर क्या वजह रही होगी कि इतना अच्छा काम करने वाले एक सादू ने गौशाला के अंदर ही फांसी का फंदा लगा करके आत्म हत्या कर दी हैं पब्लिक व्यू अगर जाने तो पब्लिक व्यू लोगों का यसा कहना है कि जो य उन्होंने हार नहीं मानी और विभीन परकार के प्रयाश करके और गायों को बचाया लंपी बिमारी में भी गायों की खूब सेवा की और नतीजा यह हैं कि करीब 2000 गायों जो हैं उस दो साला में हैं अलाकि पुलिस अभी मौके पर पहुंची है और पूरे मामले को लेकर ज बाड़ी खबर भी है कि एक जो सादू है जिन्होंने सुसाइड कर लिया है बहुत ही दुखत खबर इस वक्त की हम आप लोगों को दिखा रहे हैं बाड़मेर के दाता जो गाम है गामिन थाना चेत्र के वहां पर एक पाबुजी राठोड गउसाला है और उस गउसाला के अंदर एक शादू जिनकी उम्र करीब साट सातर साल है उन्होंने सुसाइड कर लिया है तो तमाम पूरी जो जानकारी है वह हम आप लोगों को देंगे क्या पूरी जानकारी है और क्या से क्यों आनोंना किया अभी तक चो बात हमारे सामने आई है वो इस परकार की आई है कि गउशला जो उनकी ट्रस्ट हैं कमेटी हैं सेवा समीती हैं जो भी है उनके कुछ या फिर एक दो या फिर एक जो पदादिकारी है उनको लेकर कुछ विवाद चल रहा था और इस बात से परिशान होकर के सादू ने ऐसा कदम उठाया है। परताल करेगी पूरी जांच के बाद सामने आप आप आएगी कि ऐसा कदम क्यों उठाया है मेरी तमाम दर्सक जो करीब 16-1700 मित्र मुझे लाइव देख रहे हैं मेरी उनसे अपील है कि किसी प्रकायत की अगर कुछ देकत आती हैं कुछ परिशानी आती हैं तो मिल बैट कर उसका निप्टारा किया जा शकता है आसे कदम नहीं उठाने चाहिए और इस मामले को लेकर हम बने रहेंगे आपके साथ और पूरी की पूरी गटना आप लोगों तक पहुंचाएंगे बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद